किसान न्याय योजना का शुभारंभ आखिर हो ही गया। कुछ तकनीकी खामियों की वजह से थोड़ा व्यवधान जरूर उत्पन्न हुआ था, लेकिन मुख्य उद्देश्य बिना किसी व्यवधान के पूरा हो गया। विधानसभा चुनाव 2018 के पूर्व कांग्रेस के सभी बड़े नेताओं ने किसानों के हित में बड़ी घोषणाएं की थी। तब से ही सभी को इंतजार था कि घोषणाएं पूरी होंगी या नहीं। सबसे बड़ी घोषणा किसानों से धान की खरीदी को लेकर की गई थी। 2500 रूपये प्रति क्विंटल धान खरीदने का वादा कांग्रेस पार्टी ने किया था, लेकिन इसे पूरा करने के लिए पैसों की व्यवस्था को लेकर विपक्षी भाजपा भी उत्सुक थी, लेकिन अब सभी की उत्सुकता खत्म हो गई है। श्रीमती सोनिया गांधी और राहुल गांधी सहित कांग्रेस के कई बड़े नेता इस कार्यक्रम में शामिल हुए। सभी के चेहरों पर संतुष्टि और गर्व का भाव स्पष्ट नजर आ रहा था। निश्चित रूप से वर्तमान सरकार ने किसानों के प्रति अपनी सोच को साफ कर दिया है। शायद इस मामले में पूर्ववर्ती सरकार उन्नीस ही ठहर रही है। पिछली सरकार अंतिम कार्यकाल के अंतिम समय में किसानों की मांगों पर ध्यान दे सकती थी, लेकिन उन्हें यह अंदेशा नहीं था कि किसान अब अपने हितों को अच्छी तरह से समझने लगे हैं। किसानों के खातों में पहली किस्त के पहुंचने से कोरोना के खिलाफ चल रही लड़ाई में अब किसानों को आर्थिक परेशानियों से नहीं जूझना पड़ेगा। दूसरी बड़ी घोषणा किसानों के कर्ज माफी को लेकर की गई थी, जिसे सरकार बनने के बाद ही पूरा कर दिया गया था। इसके लिए सरकार ने 8,800 करोड़ रुपए जुटाए। किसान देश की रीढ़ की हड्डी के समान है। इनकी समस्याओं का हल किसी भी सरकार के लिए प्राथमिकता की सूची में अव्वल दर्जे पर होना चाहिए। आज कोरोना की लड़ाई में किसानों का बड़ा योगदान है। इन्हीं के द्वारा उपजाए फसलों से ही सरकारें अनाज का वितरण कर पा रही हैं। उम्मीद की जा सकती है कि वर्तमान सरकार किसानों की चिंताएं दूर करती रहेगी, ताकि किसान अपनी पूरी क्षमता के साथ देश के विकास में मजबूत भागीदार बनकर सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर काम करते रहेंगे। Bureau report, DNX TV, Raipur.